आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि Angel One एप्लीकेशन का यूज कैसे किया जाता है। जब आप Angel One App को ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले शेयर को बाय करना और सेल करना मैं आपको सिखा देता हूँ। यहाँ पर आपको अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरा ट्रेडिंग बैलेंस एक हज़ार छः सौ इक्यावन पॉइंट अट्ठाईस है। तो यहाँ पर आपके अकाउंट में जीरो जीरो दिखाई दे रहा होगा। तो आपको यहाँ पर ऐड फंड के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। ऐड फंड के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अमाउंट को सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आप कितने अमाउंट को आप अपने अकाउंट में रखना चाहते हैं। यहाँ पर मैं मान लो कि सौ रुपये मैं अपने अकाउंट में रखना चाहता हूँ। यहाँ पर मैं फिर से ऐड फंड के ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ। ऐड फंड के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद मेरा गूगल पे ऐप ओपन हो गया है। यहाँ पर मैं सौ रुपये डाल देता हूँ अपने अकाउंट में। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ट्रांजैक्शन सक्सेसफुली, तो यहाँ पर मेरे अकाउंट में आप देख सकते हैं कि एक हज़ार छः सौ इक्यावन रुपये हो गया है। अब मैं आपको शेयर को बाय करना और सेल करना सिखा देता हूँ। सबसे पहले यहाँ पर कोने पर आपको सर्च करने का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर मान लो कि मैं मारुति का एक शेयर खरीदना चाहता हूँ, यहाँ पर मैं क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर क्लिक करने के बाद जब आप अपना एप्लीकेशन ओपन करेंगे, यहाँ पर ऊपर लिखा है कि बारह हज़ार छः सौ तेईस रुपये। तो यह जो अमाउंट रहेगा ये भागता रहेगा और कम होता रहेगा, मतलब कि कम या ज़्यादा होता रहेगा। लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरे ऐप में कम या ज़्यादा नहीं हो रहा है, यहाँ पर एक ही स्थान पर रुका है। ऐसा क्यों हो रहा है मैं आपको अभी बता देता हूँ, क्योंकि आज जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तो यह शनिवार है। शनिवार के दिन मार्केट बंद रहता है और एतवार को मार्केट बंद रहता है और मार्केट नौ पंद्रह पे चालू होता है और तीन तीस पर बंद हो जाता है। तो आप इतना जान गए होंगे। अब मैं आपको बाय करना सिखा देता हूँ। यहाँ पर आपको बाय के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। बाय के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद अगर आप चार्ट को देखना चाहते हैं कि चार्ट ऊपर जा रहा है या नीचे जा रहा है, तभी आपको शेयर को बाय करना है। अगर चार्ट नीचे जाएगा तो आपको लॉस होगा, अगर चार्ट ऊपर जाएगा आपको बेनिफिट होगा। अब चार्ट कैसे देखते हैं, यहाँ पर मैं बैक आ जाता हूँ। बैक आने के बाद यहाँ पर चार्ट का ऑप्शन दिख रहा होगा बीच में, यहाँ पर मैं क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरा चार्ट दिखाई दे रहा है, वो दिखाई दे रहा होगा। यहाँ पर मेरा चार्ट डाउन है तो मतलब मुझे लॉस होगा, तो मैं अभी बाई नहीं करूँगा। यहाँ पर मैं बाई के ऑप्शन पर क्लिक करके मैं आपको शेयर को बाई करना सिखा देता हूँ।
यहाँ पर मैं बाई के ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ। बाई के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर पूछ रहा है कि आप इंट्राडे में शेयर को बाई करना चाहते हैं या डिलीवरी में। अगर मैं डिलीवरी में शेयर को बाई करूंगा तो मैं चाहे जब इसे बेच सकता हूं एक्सपायरी डेट के पहले, और इंट्राडे में अगर मैं शेयर को बाई करूंगा, मुझे एक ही दिन में शेयर को बाई करना है और एक ही दिन में मुझे शेयर को सेल भी करना होगा। अगर मैं सेल नहीं कर पाता हूं तो यह ऑटोमेटिक मेरा ये सेल हो जाएगा। तो आप इतना समझ गए होंगे। अब यहाँ पर पूछ रहे हैं नंबर ऑफ शेयर, मतलब आप कितना शेयर को खरीदना चाहते हैं। यहाँ पर मैं 20 डाल देता हूँ। जब मैं 20 डालता हूँ, यहाँ पर अमाउंट चार्ज दिखाई दे रहा है कि मतलब पूरे शेयर का प्राइस कितना हुआ, पचास हजार चार सौ बावन पॉइंट अस्सी रुपये हुआ। लेकिन मेरे पास एक हजार छः एक हजार सात सौ इक्यावन रुपये ही है, तो मैं शेयर को बाई नहीं कर पाऊंगा। तो आपको ऐड फंड का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको और फंड को ऐड करना है, तभी आप इन शेयर को बाई कर सकते हैं। अब आप इतना समझ गए होंगे। अब यहाँ पर लिखा है प्राइस, यहाँ पर लिखा है लिमिट, यहाँ पर लिखा है मार्केट। तो यहाँ पर मार्केट का मतलब ये होता है कि यहाँ पर शेयर का प्राइस बारह हजार छह सौ तेईस है, तो आपको मार्केट प्राइस में ही मिलेगा। अगर आप लिमिट के ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं, यहाँ पर आप अपने अनुसार खरीद सकते हैं। मतलब देखिए यहाँ पर दिखाई दे रहा है बारह हजार छह सौ तेईस, यहाँ पर मैं डाल देता हूँ बारह हजार छह सौ बाईस। जब यह शेयर का प्राइस घटकर बारह हजार छह सौ बाईस आएगा तो आपका शेयर ऑटोमेटिक बाई हो जाएगा। यही होता है लिमिट।